तो हेलो दोस्तों एक बार फिर स्वागत आपका अभिम्पनिय ओइस प्रैट्फोर्म पर जिसमें सी सैट की डिस्कुशन करते हैं तो दोस्तों अब हमारा जो सफर है ना जो हमारी जर्नी है वो बहुंच चुकिया 2020 के पेपर पर है हम डार्गेट करने ऑपना सी सैट 2024 की इसको की एफर स सथैं लेस एफर्ट के साथ नेकिश चैश चेश के साथ निए परा करें और उस एग्जाम को कै .... एच्छा से करें कि हम उस दौड में या उस रेस में सबसे आगे हो या हम उस रेस में भागे ही ना जिसमें कॉलिफिकेशन की रेस की बात हो रही कि क्वालिफाई करना है क्वालिफाई करना है हम क्वालिफिकेशन से हद आगे बढ़ें और एजी दे हमारा पेपर क्राय करें और 2020 के पेपर में भी कुछ एक प्रशन ऐसे हैं, जो पार्ट 2 या पार्ट 3 में आपको देखने को मिल सकते हैं, जिसकी जल्की आपको 2023 में दिखी होगी, तो ये कहना कि 2023 का पेपर टोटली आउट ओड़ बॉक्स से गलत होगा, प्रिकॉस ये मिथ बन चुक है, क्योंकि जो स कुछन बन सकता है, नए कुछन कहां से बनेगे, कैसे बनेगे, each and every point मुझे अच्छे से बता है, अब ये उन्यों है, इसको पूरी नॉलिज है, बिकॉस पच्छी साल से बाइसो प्लस सिलेक्शन के साथ, नमबर वन है हम, रिजन इसका कुछ है, कि डेप्ट की होती है, बह इसकी कोर्स की डेटेल जो है, आपके स्क्रिन पे है, अब क्या है ये, कैसे है, मैं आपको एके करके बताता हूँ, देखे सबसे बहले, new batch, कोर्स डेटेल, सबसे बहले, बताओं मैं आपको, ये batch मेरा है, तीन से साड़े चाथ, अगर मैं बात करूँ, ये batch चलता है, अराम करिए थोड़ा सा, काई रखी जिसे बहुत, सबसे पहले, ये चार दिन बीच, हमारा चाफोर्ड इस अभी होगा, जो आने वाले टन समय में, six day भी हो जाएगा, जैसे batch आगे बढ़ेगा, clear, इसके अंदर total lectures कितने हैं, total मेरे पास 180 से जाधा lectures हैं इसके अंदर, 180 प् क्या है मेरे पास, ये online, plus, ये online plus offline बैच है मेरे पास, जिसके अंदर, 90 lecture मेरे को मिल रहे हैं, live lectures, मतलब जिसमें मेरा details ले बस होगा, जिसके अंदर 50, इसके अंदर, इसके बात करूँ, previous year lecture कितने हैं आपके पास, previous year lecture आपके इस पंदर लेक्चर, जो already uploaded है, पोर्टल पे, done, इसके अंदर, MCQ practice session कितने हैं, 50 plus, जो already uploaded है, पोर्टल के अंदर, live mentorship sessions कितने हैं, 30 plus, clear, so ये दो वो है, जो course के अंदर मिल रहा है, आपको के सर मिल रहा है, आपने इतना emphasis कियोंकि है, because इसको छोड़के भी आपको बड़ी सारी चीज़े मिल रहे है, अब क्या मिल रहा है, देखे, सबसे पहले आपको मिल दे weekly schedule, weekly, weekly schedule क्या है, ये weekly schedule वो बार्ट है, जहां पर क्या होगा, आपके पास पूरे week का एक time table एक schedule आएगा आपके पास, ठीक है, अब इसके अंदर क्या क्या है, सबसे पहले इसके अंदर मिलेगा आपको pdf, जिस दिन आपका जो lecture schedule किया गए, समझे ये Monday को मेरे lecture, Monday को suppose मेरे number system का lecture है, तो number system के lecture के निचे आपको एक pdf मिलेगी लगी बोटल पे, जिसके अंदर क्या होगा, वो questions होगे, वो theory part होगा, वो कुछ जो भी है, सब होगा, जो मुझे चाहिए, या जो मैंने करवाना है class में, number दो, resources, resources क्या होता है, resources, chapter का वो core part होता है, जिसके अंदर chapter के theory होती है, या कुछ formula होते है, अब क्यों के सर और के मिल रहा है, अब क्यों के सर और भी कुछ मिल रहा है, जी हाँ, last but not the list, lastness के बाद एक चीज और आपके लिए बता है, अब रिसोर्सिस के बाद क्या है, resources के बाद है मेरे बास, मेरी practice sheet, मेरी practice sheet, अब इस practice sheet में क्या है, यह जो आदा घंट है ना, यह वही वैसे questions होगी, जैसे मैंने class में कराए है, 15-20-30 questions होगी, और वो questions हम, यह जो मेरा 4-5 बजे का time है, यह मेरे doubt session का time actually, यह 30 minutes का क्या मिल रहा है, मुझे हर lecture के साथ, doubt session, clear, क्या मिल रहा है, मुझे है doubt session, तो समझे इसको क्यों इतना important है, क्यों इतना भरी बजगम course है आपको, इसके बात करने ही जुरूरत है, सबसे end में, आपके पास क्या मिलेगा, आपको weekly test, क्या मिलने वाला आपको, आपका weekly test, आप weekly test में क्या है, ध्यान से सुरूँ, अब इस weekly test में क्या है आपके पास, आपके पास जो हमने topic किया, उस से related questions होगी, जैसे मैंने number session में time and work किया, तो उस week मेंने time and work का ही, क्या होगा मेरे पास lecture, या to sorry test, और Monday को, या जिस दिन भी मेरी next class है, उस दिन इसका live discussion होगा class में, तो आपको कुछ करने की जुरूँ थी नहीं, आओ मेरे पास, अपने आपको सौंपतो, और फिर दे को see set कैसे क्लियर करवाता हूँ, और 95177171651, यह मेरा number है, यह मारा official number है, इस पर WhatsApp भी कर सकते हैं, इस पर call भी कर सकते हैं, clear, तो प्लीज जुड़िए हमारे साथ, देखिए, next के हैं मेरे पास, next WhatsApp ग्रूप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसे भी जॉइन कर लीजी, चलिए, अब चलते हैं हम जड़ा, 2020 के पेपर के पहले कोश जड़ा, 2020 के एक्जाम का मेरे पास, इसका क्या से गरवाएं देखो अगर बात करूं एक फोड़ दीजें वाइब को मैं इसे लिख सकता हूं कि तो कि तो टूइटू पाइब जुटरीं को स्पूरीं तुपाइब कोंटी गो को चार पंजे 20 कोंटी फाइब गो लिखोंग कॉंटीफ फाइब देख 30 को में लिखा 3 3 35 35 को में लिखा 5-7 ठीक है अब कोटिकों में कैसे लिखुआ है 48 47 47 47 को में कैसे लिखुआ है 25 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 अब ध्यान से सुनो नमबर अब 0 की जब वो बात करेगा ना डैक्त बोलो 0 बनेगा कैसे 0 बनेगा कैसे 0 आपका बनेगा एक 2 25 जिसको तोड़ के कहीं से भी 0 नहीं आ सकते एक 2 चाहिए और एक 5 इन 2 और 5 को मुल्टिप्लाइ करूँगा यानि अगर मेरे पास दो दो हैं और दो पांच है तो नमबर अब जीरो कितने अब ही दो आगे इसी तरीके से अब यहां पर नमबर अब 2 देखो भी पना नमबर अब 2 देखो कितने मेरे पांच एक दो तीन चाथ पांचे साथ आठ क्यानि मेरा उत्तर दस हो सकता है और दस मेरे कॉक्षर में भी दिया हुआ होना ही दस सही है पर नमबर अब 5 भी देख लो कितने तरह हैं तो नमबर अब 2 मेरे पास दसना पांच भी दस ही होना चाहिए दस से चोटा हैं जो मैं तो बईया लगा दूवा दसन सा बाकि फिर भी दसन ली कर लगते हैं नमबर अब 5 देखी कितने मेरे पास पांच है मेरे पास एक दो तीन ताथ पांच छे साथ आठ नो जर क्यान पांच क्या नमबर अब 5 मेरे अब 14 है तो नमबर अब कितने है ठीक है 14 देखी दो दबार देखे लो एक दो तीन चार पांच हे साथ आठ नो तीन और एक चौड़ तेफिलेंटी 2 दस और दो कितना कितना आपको आपको जाएगा बहुत अच्छे से करना तेजर समझाएगा जब को जाएगा जब पेपर करेंगी तो आपको इजरी मज़ा भी आएगा यह है अगर मैंको आज के लास्ता सब से मज़ेदार कोश्चन तो भाईया विल्फुल मान जाना है यह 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 । अ लग न इस पाइज स्पल इस यह यह इस X, Y, Z इसको में कैसे लिख सेक्चा हूँ कलेक फॉर्म जेको X, Y, Z 100 X 10 Y X plus 10 Y plus यह होगा Y, Z, X कैसे लिखूँगा Y X को में कैसे लिखूँगा 100 Y 10 Z X, X, Y X, Y, X 10 Y 10 Y 10 X 12 Z plus तो यहीन है घुज़ जाड़ दो यह ह्यू Z plus यही हो गया। देखो यह की द्रावबाइस 100 X अच्छा 10 X 111 X 2 Y 110 Y और X Y 210 Y Z 10 Z 100 Z तो हो गया। इसाल मैं X 1100 कमन लू हुँ अब निदी बाग सुनो उसने क्या बुला अब देखो 111 को मैं कैसे निखूंग अब देखो ज़रा कुछ नहीं भाई नौ दिविजिबल है इसको फॉर्मेशन पता थी फॉर्मेट पता था उसन तो इसी नहीं कर लिए अधरवाइस दिखके तो इसमें कियर चलिए नेक्स पॉस्षिंट अच्छा पॉस्षिंट था बट इसको मुझे ऐसा कुछ ने लगा कि बड़ जादा चलेंजिगोशन थाए मैंड था इसको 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 ने चलेंजिगोशन लिए पीक आवर इसको ने नेच्छ नुबर साथ था थैंट था प्र मेर पस्था नेच्छ नबर गिमन तो विलकु सेंपल दाश्य परकोश्य वाजी बात में चलिए अरु बताजी पी मैस डोजार चोला यदो खेवो डोजार सतरा यदो आर मैनर जोजार चारा कि यहां से बटा में क्या लिख सेकता हूं कि यहां से पी कितना आया तो यहां से कि कितना आया है तो यहां सिक्स